नमस्कार दोस्तों, आज का सेशन बहुत ही इम्पोर्टेंट रहने वाला है क्योंकि आज हम डिस्कस करने वाले हैं संयुक्त क्रिया क्या होती है। संयुक्त क्रिया को अगर आपने एक बार समझ लिया तो आपको दोबारा समझने की कोशिश मतलब नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि इतनी अच्छी तरीके से आपको आज समझाया जाएगा। बुक्स में संयुक्त क्रिया की बहुत बड़ी बड़ी परिभाषा लिखी है, लेकिन आज इसको जो है हम बिल्कुल आपकी प्रैक्टिकल लाइफ से जोड़कर पढ़ा देंगे। संयुक्त क्रिया क्या है? ऐसी क्रिया जो दो धातुओं के योग से मिलकर बनी होती है वह संयुक्त क्रिया कहलाती है। यानी ऐसी क्रिया जो दो धातुओं के योग से मिलकर बनी हो, यानी इस उस क्रिया में दो धातुओं का योग होना चाहिए। सबसे अच्छा तरीका है इसको उदाहरण से समझिए कि किसान ने अपना अनाज बेच दिया, किसान ने अपना अनाज बेच दिया। यहाँ पर देखिए बेच और दिया, दो क्रियाएँ आपको दिख रही होंगी, एक बेच और एक दिया। तो जहाँ पर दो क्रियाएँ आपस में जुड़ी हुई मिलेंगी वहाँ पर संयुक्त क्रिया होगी। तो यहाँ पर जैसे बेच दिया तो यहाँ पर ये संयुक्त क्रिया है। बाकी अगर आ, और दूसरा उदाहरण देखें तो जैसे कि मोहन ने खाना खा लिया, तो खा और लिया, तो मोहन ने खाना खा लिया, तो जैसे इसमें दो उदाहरण हैं, खा और लिया, तो दो जहाँ पर क्रिया होंगी वहाँ पर संयुक्त क्रिया होगी। यानी दो क्रियाओं के योग से मिलकर अगर कोई क्रिया एक कार्य मतलब दर्शा रही है तो वो क्रिया संयुक्त क्रिया कहलाएगी। जैसे राम ने निमंत्रण बांट दिया, तो बांट और दिया, तो बांटना अलग हो गया और दिया अलग, क्योंकि दो क्रिया जुड़ी हुई हैं तो वो संयुक्त क्रिया हो जाएंगी। बुक्स में आप देखेंगे संयुक्त क्रिया की बहुत बड़ी बड़ी परिभाषाएं दी हैं, उनको पढ़ना ही सबसे ज़्यादा बोझिल लगता है कि उनको पढ़ें फिर समझें फिर उनको मतलब जोड़ें उदाहरणों से कैसे क्रिया पहचाननी है, तो सबसे कठिन काम वो रहता है। और बुक्स ने जो है हिंदी को जनमानस से बहुत ही दूर भेज दिया है, हिंदी जो है जनमानस से हटती जा रही है। और क्योंकि इतनी कठिन कठिन परिभाषाएं उसमें दी हैं, जैसे द्विकर्मक क्रिया की, सहायक क्रिया की, संयुक्त क्रिया की, लेकिन अगर इनको हम प्रैक्टिकल लाइफ से जोड़ कर देखें तो संयुक्त क्रिया पहचानना इतना आसान है, इतना आसान है कि आप इसकी जो है इसकी सम, जो है मतलब सोच भी नहीं सकते। कितना सरल सा उदाहरण है, किसान ने अपना अनाज बेच दिया, बेच दिया मतलब जहाँ पर दो क्रियाएं आपको दिख रही हैं, मतलब बेचना और दिया, तो वहाँ पर सीधे जो है संयुक्त क्रिया हो जाएगी। मतलब दो धातुओं के योग से अगर कोई क्रिया बनती है तो वह संयुक्त क्रिया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। और अगर आपका कोई सुझाव, क्वेश्चन या क्वेरी वगैरह है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, वहाँ पर आपको उसका आंसर मिल जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले सेशन में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।